Hello guys, welcome to another video of stock market. Friends, allcargo terminals की ओर से मार्च क्वार्टर की फाइनेंशियल रिजल्ट पेश हो चुका है। आज के इस वीडियो में कवर करेंगे स्टैंड अलोन कंसोलिडेटेड दोनों रिजल्ट आउट हो चुका है, क्वार्टर एंडेड और फाइनेंशियल ईयर एंडेड का, जो कि हम लोग कवर करेंगे। चलिए फ्रेंड्स वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और गाइस पहले हम लोग कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट कवर करेंगे। लैक्स में नंबर्स दिए गए हैं। इनकम की बात की जाए तो इस बार के इनकम है 185.3 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 190.7 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 191 करोड़ का इनकम है। Quarter on quarter year on year दोनों की इनकम में बहुत बड़ी फॉल देखने को मिला है। एक्सपेंसेस 176 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 176.4 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 176.5 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में एक्सपेंस भी यहाँ पे देखिएगा तो एज इट इज़ सेम है, लेकिन ईयर ऑन ईयर के एक्सपेंसेस में increase down recover as it is same, मतलब कि कंपनी का एक्सपेंस जो है ना लगभग लैक्स में सिर्फ डाउन हुआ। और ऑपरेटिंग प्रॉफिट है कंपनी का इस बार का 109.8 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 155 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 153.4 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year दोनों में डाउन देखने को मिला है। नेट प्रॉफिट 9.2 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 14.5 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 12.5 करोड़ का नेट प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year दोनों में डाउन देखने को मिला है। ईपीएस 0.36 रुपीज़ का quarter on quarter year on year दोनों में डाउन होती हुई नजर आ रही है। तो गाइस कंपनी का रिजल्ट अगर देखा जाए ना तो बहुत ही वीक रिजल्ट पेश किया है, क्योंकि एक तो इनकम में डाउन है और प्रॉफिट में भी डाउन हुआ है कौन क्वार्टर एंडेड में। अगर हम इसके फाइनेंशियल ईयर एंडेड की बात करें, इनकम में 744.5 करोड़ का, 23 में 717 करोड़ का इनकम है। इनकम तो इंक्रीज किया है लेकिन एक्सपेंसेस 698 करोड़ का और 23 में 645 करोड़ का एक्सपेंस इंक्रीज और बहुत ज़्यादा एक्सपेंस है जिसके कारण प्रॉफिट में डाउन है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट फॉर 51.5 करोड़ का, 23 में 75.6 करोड़ का, जो कि इंक्रीज डाउन होता हुआ नजर आ रही है। नेट प्रॉफिट 44.6 करोड़ का, 23 में 58.7 करोड़ का, बहुत बड़ी फॉल देखने को मिला है। ईपीएस 1.81 रुपीज़ का 23 से डाउन देखने को मिला है। तो गाइस कंपनी का ओवरऑल रिजल्ट बहुत ही वीक पेश किया कंसोलिडेटेड बेसिस पर। हम इसके स्टैंड अलोन रिजल्ट्स को कवर करेंगे। इनकम है इस बार का 122.6 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 131.2 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 129 करोड़ का इनकम है। Quarter on quarter year on year दोनों में डाउन देखने को मिला है। एक्सपेंसेस 117 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 117.4 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 113 करोड़ का एक्सपेंस हुआ था। क्वार्टर ऑन क्वार्टर में expense as it is same है, लगभग ओनली 42 लैक्स का डाउन है, लेकिन ईयर ऑन ईयर के एक्सपेंसेस में लगभग 4 करोड़ का इंक्रीज किया, जिसके कारण प्रॉफिट में डाउन है। और ऑपरेटिंग प्रॉफिट इस बार का है 5.5 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 13.7 करोड़ का, मार्च 23 क्वार्टर में 16 करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year दोनों में डाउन देखने को मिला है। नेट प्रॉफिट 4.6 करोड़ का, पिछले क्वार्टर में 13.9 करोड़ का और मार्च 23 क्वार्टर में 12.9 करोड़ का नेट प्रॉफिट है। Quarter on quarter year on year दोनों में फॉल देखने को मिला है। ईपीएस 0.19 रुपीज का quarter on quarter year on year दोनों में फॉल देखने को मिल रही है। तो गाइस कंपनी का ओवरऑल रिजल्ट अगर देखा जाए तो बहुत ही वीक रिजल्ट पेश किया, क्योंकि इनकम और प्रॉफिट दोनों में डाउन देखने को मिल रही है। और कंपनी के शेयर रिजल्ट जो है गाइस लेट नाइट इसका रिजल्ट आया है, 11:40 में इसका रिजल्ट आया है लेट नाइट।
और five fifty seven point six rupees पे आज क्लोज किया था और कंपनी का शेयर सेवन परसेंट का प्रॉफिट देखने को मिला था। कंपनी का जो शेयर है बहुत ही स्ट्रॉन्ग जंप मिला था आज के दिन। लेकिन अब यहाँ से गाइस वन मंथ में टू पॉइंट टू परसेंट का लॉस है और थ्री सिक्स मंथ्स में नाइन परसेंट का प्रॉफिट है। कंपनी कुछ टाइम पहले एक बहुत बड़ा सपोर्ट लिया था, लेकिन उसके बाद यहाँ से एक बहुत बड़ा जंप देखने को मिला, बाउंस बैक किया, लेकिन अब चांसेस है कि यहाँ से कंपनी वापस से फॉल देखने को मिल सकता है ट्यूसडे के दिन। इसलिए क्योंकि इस कंपनी का रिजल्ट बहुत ही वीक पेश किया। तो अगर आप प्रॉफिट में है तो प्रॉफिट बुक करके निकल सकते हैं। अगर आप उसमें फ्रेश एंट्री करना चाहते हैं तो गाइस वेट कीजिए, क्योंकि कंपनी का प्राइस भले अभी डाउन है, अभी बहुत सडन बूस्ट हुआ है, और लेकिन गाइस आप यहाँ पे एंट्री अभी वेट कीजिए थोड़ा सा एंट्री करने के लिए। तो अब हम लोग जो है वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। अगर कोई डाउट हो कमेंट बॉक्स में पूछे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।